हेलो फ्रेंज, वेलकम टो एट्वन्टीफो नॉलेज ए ओफिशल यूटूब चैनल, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे जॉइन इंडिया नेवी की नियू रिकुर्माइन नॉटिफिकेशन के ओनलाइन फॉर्म फिलप प्रोसेस के बारे में, तो फ्रेंज यहाँ पर देखिए जो एप्रेंटिशिप अगर आपने की हुई है, इंडियान निवी स्कूल से तो ही आप इसमें एप्लिकेबल है, अप्लाइ करने के लिए, इसकी जो डिटेल, LBT कंडिशन है, या फिर वेकेंसी की डिटेल है, या फिर आपको सेलेक्शन प्रोसेजर या पारी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब करें, शेयर करें, लाइक करें, जिससे आपको आने वाली सारी अप्डेट मिल सकें, तो यहाँ पर फैंसे ये इसका देखिए, ओनलाइन अप्लाइब पोर्टल है, ओनली 4X नेवल एप्रेंटिशिप जो की यह यहाँ पर अप्लाइब कर सकते हैं, सबसे पहले आपको यहाँ पर लॉगिन सेक्शन दिया गया है, पर लॉगिन करने से पहले आपको यहाँ पर रडिस्टर करना होगा, तो रडिस्टर वाले ओप्शन पर आप किलिक करेंगे, इसके बर आपके सामने एक पेज ओपन होग OTP करनी होगी Mobile number और mail ID बिल्कुल सही-सही होने चाहिए इसके बाद जो आपके पास OTP आएगी वो OTP आपको verify करनी होगी OTP verify करने के बाद ही आपको आपका registration जो है आपका complete होगा registration करने के बाद फैंसे आपको देखिए आपकी login ID पासवर्ड मिल जाएगा और उस login ID पासवर्ड के साथ अब आप यहाँ पर जो login है वो कर सकते हैं login करने के बाद फैंसे आपका जो यह form है आप स्टार्ट हो जाएगा basic detail qualification, additional detail, document upload और final submission यह 5 step में आपको इस form को complete करना है सबसे पहले फैंसे यहाँ पर आपसे पूछा जाएगा आपका father name तो आपको यहाँ पर देना है आपका father name और इसके बाद आपको यहाँ पर देना होगा आपका mother name यह friendship basic जानकारी है जो कि आप यहाँ पर fill करेंगे इसके बाद आपसे पूछा गया है वो आप यहाँ पर select कर सकते हैं आपका native state, आपका state of origin जहाँ पर आप निवासी है उसके आपको यहाँ पर जानकारी देनी है और यह अपका permanent address आपका जो state है वो आपको देना होगा religion आपको यहाँ पर select करना है gender आपको select करना है इसके बार nationality आपको यहाँ पर select करनी है कोई भी identification mark जैसे cut का निशान है कोई mole है कोई burn का निशान है आप उसकी जनकारी दे सकते हैं तो आपको no mark या फिर na भी लिख सकते हैं आपका 12 digit का धारकार नमबर आप यहाँ mention करेंगे आपका address आपको यहाँ पर fill करना है तो आपका जो भी पूरा address है वो आप यहाँ पर enter कर सकते हैं इसके बार friends आपको यहाँ पर देनी है आपकी city इसके बार आपको देना है यहाँ पर आपका state इसके बार आपको देना है यहाँ पर आपका डिस्टेग और उसके बार आपका पिन कोड यह basic जानकारी फिल करने के बाद अगर आपका correspondence और आपका permanent address सेम है तो आप yes कर सकते हैं अलग-अलग है तो आप no पर entry करके manual entry भी कर सकते हैं तो यह फ्रेंज से basic जानकारी है first step में जि अब आपने इसको कब पास किया है इसके बाद total number कितने है किते numbers आपने यहाँ पर गेन किये है इसकी जानकारी और उसके बार आपकी percentage यहाँ पर आ जाएगी अगर आप 10 प्लस 2, diploma, degree जो भी पास आउट है आप उसकी जानकारी देना चाहें तो दे सकते हैं पर 10 यहाँ पर mandatory रहेगा इसके बाद है technical qualification अब आपने यहाँ पर देखिए apprenticeship किस school से की है अगर आपने मुंबई से विसागा पटनम से कोची से करवल से जहां से भी आपने यहाँ पर apprenticeship training की है वो आप select करेंगे इसके बाद कब से कब तक आपने training की है उसकी जानकारी आपको यहाँ पर provide करनी होगी तो यह friends से जानकारी आप अपने according यहाँ पर enter कर सकते है और इसके बाद यहाँ पर है जो आपका apprenticeship जो certificate है वो NCVT से position है या नहीं है तो आप यहाँ पर yes करेंगे और उसके बाद यहाँ पर आपकी जानकारी NCVT apprenticeship certificate की आप वो यहाँ पर दे सकते हैं और अगर friends से है तो आप no करेंगे और आप चाहिए तो अपने DS का certificate certificate date और किसके द्वारा यह certificate मिला है उसकी जानकारी आप यहाँ पर provide कर सकते हैं नीचे आपको मिलता है preference of trade तो आप यहाँ पर अपने trade की preference दे सकते हैं इन वेसे किस trade के लिए आप अपनी जो preference है वो आप यहाँ पर देन के देंगे इसके बात यहाँ पर आपको TRBA मिलेगी वो ट्रेड आपको सबसाब कर देंगे इसके बात पर तीसरू अप्शन है additional detail तो सबसे पहले category पर जाना है आपकी जो भी category है general SC, ST, OBC वो आप दे सकते हैं आपके caste या community की जनकारी आपको देनी होगी आपकी कौन सी caste है और ये friends आपके caste certificate पर mention होना चाहिए इसके बाद caste certificate issue authority कौन सी है मतलब तहसिलडार, SDM, Jilla Magistrate किसना ये जारी किया है आपका certificate number क्या है, आपका date of issue क्या है मतलब ये कब जारी हुआ है और किस state से ये जारी हुआ है वो आपको यहाँ पर selected करना होगा इसके बाद अगर आप PH candidate है तो yes कर सकते हैं और अपने type of disability की जनकारी प्रोवाइड कर सकते हैं तो आप इसमें भी no करेंगे ex-servecember है तो आप यहाँ पर अपने ex-serveicesman की जनकारी प्रोवाइड कर सकते हैं नहीं तौ आप इसमें भी no करेंगे अगर आप employed है Central Government Service में तो आप अपनी जनकारी प्रोवाइड कीजिये नहीं तो आप इसमें भी no करेंगे और उसके बाद save and proceed कर देंगे next step के लिए इसके बाद फैंसे जो आपका next option है document upload कर रहेगा और यहाँ पर देखिए photograph आपको upload करना है यहाँ पर photograph plain white background के साथ आपको upload करना होगा, size आपको दिया गया है signature आपको यहाँ पर upload करना है black in pen के साथ आपको यहाँ पर upload करना होगा नीचे है documents upload यहाँ पर देखिए आपको कहा गया है PDF format में आप यह upload करेंगे और 400 की बी का size आपको यहाँ पर कहा गया है जिसमें आपका date of birth का proof तो 10th का जो आपका certificate है वो आप यहाँ upload कर सकते हैं 10th का या SSC का आपका यहाँ certificate upload करना है NCVT apprenticeship या DS जो certificate है वो आपको देना होगा का certificate आप यहाँ दे सकते हैं कोई भी एक photo ID proof आप यहाँ पर upload कर सकते हैं इसके लवा कोई other additional को document है तो आप उसकी जानकारी भी provide कर सकते हैं तो यह basic ज्यानकारी है जो कि आप यहाँ पर choose file पर click करेंगे file को select करके यहाँ से upload कर देंगे इसके बाद friends यहाँ पर देखिए आपको photograph, signature और documents के यहाँ पर आपको preview मिल जाते हैं इसके बाद friends आपको यहाँ पर देखिए yes करना है तो yes कर सकते हैं नो करना है तो no कर सकते हैं बाकि आप yes करेंगे तो benefit आपको मिल जाएगा जो कि आपके यहाँ पर जो भी आपकी information available है वो access आप यहाँ पर कर पाएंगे personal information को इसके बाद नीचे आपको यहाँ पर दिया गया है save and proceed का option तो आप यहाँ से save and proceed कर सकते हैं save and proceed करने के बाद friends next option आपके यहाँ पर preview का है तो आपने जो भी details यहाँ पर फिल की है उसका जो preview है वो आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं last step में इसके बाद friends आप नीचे आएंगे और नीचे आने के बाद आप यहाँ से declare करेंगे declare करने के बाद आप यहाँ से form को final submit कर सकते हैं final submit करने के बाद friends आपको यहाँ पर देखिए print का एक option मिल जाता है आप इस link पर click करेंगे और उसके बाद जो आपका application form है जो आपने details को फिल किया है इसका या तो आप PDF में save करके रख सकते हैं अपने पास या फिर friends आप इसका वीडियो पसंद आया है और आप चाहते हैं ऐसे ही regular updates आपको लगातार मिल सके तो like, subscribe and share जरू कीजिए बागी की जानकारी के लिए ऐसे ही बने रही हमारे साथ देखते रही हमारा YouTube चैनल and last thanks for watching